हेलो फ्रेंड्स वेल्कम तो दे पेंटिंग टूटोरियल आज मैं आपको यह पेंटिंग बनाना जिखाऊंगा इसमें शिव जी है और बनारस का घाट है इसमें मैंने इसका स्केच मैंने मेजर्मेंट्स लेके बनाया और उसके बाद पेंट किया तो आईए चलो शुरू करते हैं यह पेंटिंग सबसे पहले हमने एक एनवास बोर्ड लिया 36 x 24 इंचेस का उसके उपर मैं बन अमबर से एक कोट कर रहा हूं यह टीपिकल प्रैक्टिस है जो फॉलो करते हैं जिससे हमारा बोर्ड जो है एक बेस मिल जाता है उसको और एक वार्म फीलिंग आती है अब मैंने एक स्केच किय इदर जो देख सकते हैं टेंपल्स और एक साइड में शिव जी का स्केच है इसके लिए मैंने रिफ्रेंस फोटो यूज किये थे और फिर मैंने स्केच किया अब मैं सबसे पहले स्काइपेंट कर रहा हूं उसके लिए मैंने यलो औरकर और वाइट और थोड़ा सा बर्ट कर लिए मिक्स करके फर्स कोट स्काइ का कर रहा हूं इसके लिए जो है अभी क्रिसक्रॉस स्ट्रोक्स यूज कर रहा हूं है और यह फर्स लेयर है इसका इसके बाद मैं फिर से स्काइप करूंगा यह देख सकते हैं कि मैंने टेंपल और जो यहां पर हाउसेज हैं उसको काफी डार्क आउटलाइनिंग किया है और अब उनके उपर मैं थोड़ा ब्राउनिश शेड मतलब बन अमबर का यूज कर रहा हूँ मैं एक लेयर होने के बाद करूंगा देख सकते हैं कि मैं वाइट मिक्स करके उसको स्काय को और लाइट कर रहा हूँ हम मैंने जो होरीजन लाइन है टेंपल और जहां पर जमीन और रिवर जो मिल रहे हैं उस लाइन को मैंने माग किया कलर्स के साथ और बर्न अंबर का बहुत हलका हाथ पर पिंट कर रहा हूँ जिससे कि मुझे पिछे का स्केच अफिकर आहेकर कई तो क्योंगिया लाइकर को बहुत ही डार्क के साथ पींट किया था और स्केच किया ता जिससे मैं भी का सो अब जो है sky को remaining portion जो है का है उसको मैं complete कर रहा हूं शिव जी टेंप प्रतिमा को अभी मैं paint नहीं कर रहा हूं, वैसे ही छोड़ूंगा जितनी एक्यूरेसी से और सफाई के साथ मैं कर सकता हूँ उतनी सफाई से करनी कुछ कर रहा हूँ अब मेरा स्काय कंप्रीड हो गया है नीचे जो है रिवर भी यलो और कर से मैंने पेंट किया है अब मैं सबसे पहली बिल्डिंग जो है लेफ्ट साइट से उसको पेंट करना शुरू किया इसके लिए मैंने यलो और कर बन अमबर थोड़ा सा उसमें औरेंज का कलर यूज किया और अब इसको मैं वाइट के साथ मिक्स करके डिफरेंट टोन्स बना रहा हूं और पेंट कर रहा हूं इसमें ध्यान यही रखना होगा कि हमारे जो स्ट्रोक्स हैं वो उस बिल्डिंग के हिसाब से होने चाहिए मतलब जो लाइन है उपर से नीजे तक स्ट्रेट आनी चाह जिसको अवाइट करने के लिए अब में जो एजेज हैं जहां पर हाइलाइट है बिल्डिंग की उनको मैं जो है बर्न अमबर और उसमें थोड़ा सा ब्लू मिक्स किया है जिसे एकदम ब्लैक जैसा कलर दिखता है मैं इस पूरी पेंटिंग में ब्लैक कलर यूज नहीं हूंगा जिसे बर्न अमबर और ब्लू या बर्न अमबर और पुड़ा रेड जिसे की ब्लैक जैसा कलर बनेगा पर ब्लैक एक्जेक्टी आम नाट गूंग तो इस पेंटिंग अब जो पॉर्शन वाइट है उसको मैं वाइट के साथ पेंट कर रहा हूं आप देखते हैं स् दो या तीन साइज का मैग्जिमम टाइम यूज़ कर रहा हूं और जहां पर भी मुझे लाइन कीचना होगा जो डीटेलिंग पार्ड होगा वो मैं बाद में उसमें करूंगा अभी जो है एक लेयर बंडिंग की बनाके मैं जो पास वाली बिल्डिंग है जो लेफ्ट साइट की जो बिल्डिंग है और जो मंदिर है उसमें मैं बहुत डीटेल काम करूंगा जिससे वो बहुत पास में ऐसा है अपियर करेगी और जो बाकी के मंदिर और बिल्डिंग्स उनको मैं थोड़े फैड़ेट कलर के साथ डाउन टोन के साथ मैं पेंट करूंगा जिससे वो दूर दिखाई देंगे घर और बिल्डिंग और सिटी स्केब और टेंपल यह बनाना बहुत ही सिंपल भी है और अगर हाथ जम जाए तो आप बहुत इजीली बना से इसके लिए आपको डाइमेंशन और प्रस्पेक्टिव का बहुत ध्यान रखना पड़ता है जो बिल्डिंग पास है वो थोड़ी टोन में रहेगी जो थोड़ी दूर है वो लाइट टोन में रहेगी और उसका साइज भी छोड़ा-छोटा होता जाता है जिसकी वैसे वो दूर दिखाई देती है अब मैं स्टेर्स बना रहा हूं इसके लिए भी मैं बहुत डीटेल और क्लीन नहीं कर रहा हूं मैं जो भी एक अंदाजे से डाक ब्राउन और लाइट कलर्स का यूज़ करके सीडियों जैसा एक लुक दे रहा हूं जिसको मैं बाद में फिर से पेंट करूँगा जिस तब मैं उसकी काफी डीटेलिंग के साथ पेंटिंग करूँगा अभी जैसे मैंने बोला कि यह मैं एक परकासे कर रहा हूं कलर्स को और ब्लॉक करने के बाद में डीटेलिंग करूँगा तोड़ा रेडिश कलर लिया है मैंने और उसका बॉटम रेट कलर के साथ पेंट कर रहा हूं अब मैंने थोड़ी-थोड़ी हल्की डीटेलिंग चालू करिए यह डीटेलिंग करने के लिए मैं जो वो बिल्डिंग से मैच करनी चाहिए है आप लाइन को देख रहे हैं इधर सीधी लाइन है उदर थोड़ से टिल्ट हो रही नीचे की तरफ जिससे वो ऐसा लुक आता है कि बिल्डिंग का जो है एज हमें दिखाई दे रहा है और थोड़ा छोटा हो जाता है ताइस तो दूर दिखाई देता है यह जो मैं पेंटिंग बना रहा हूं इसमें मैं इस तरह से बताने कोईशिश कर रहा हूं कि यह बनारस जो है इस सिटी जिसमें शिव जी का वास है और गंगा है और घाट है अब बहूत सारे टेंपल्स हैं और उनमें जो है एक अलग ही अपने आपको फीलिंग आती है जब हम बनारस जाते हैं तो मैंने इस तरह से बताने की कुशिश किये कि इस सिटी में सही में शिव जी का वास है और वो एक ध्यान मुद्रा में शिव जी की एक विशाल आकरती दिखाई दे रही है जो की एक्जेक्टली घाट के सामने है तो ये मेरा अंदर एक विचार आया जिसको मैंने सोचा कि प मैं यलो और कर औरेंज रेड इस तरह के कलर जो एक हिंदू धर्म के साब से या मानने था के साब से रहते हैं अब आप देख रहे हैं मैंने दूसरी वाली बीडिंग को थोड़ा पेंट करना शुरू किया फिर से उसमें बहुत ज्यादा डीटेलिंग नहीं कर रहा हूं एक फर्स कोड जो है सेकिंड लेयर सोरी फर्स्ट अपनने जो है वरन तरह के साथ किया था सेकिंड लेयर ये रिलेटेट कलर थैं कलर तीम वही है यलो और कर में वाइट और थोड़ा बरन अंबर यूस कर रहा है और जहां जरूर्ट हुझ हे वाहां तोड़ा ओर रेड को ये और जब इस तरह की पेंटिंग्स बनाते हैं जिसमें हम बिल्डिंग्स को दिखाते हैं तो जैसा कि मैंने पहले भी बता है उसके साइस का उसके कंपोजिशन का उसके कलर का कॉंट्रास्ट का थोड़ा ध्यान रखना पड़ता है अगर दूर वारी बिल्डिंग में मैं डाक सीउज ओस करूंगा तो वो बीलंग्स या मंदिर दूर नहीं दिखाए देंगे वह पास आजाएं तो हमको यह दिखाना आना की जो चोटे चोटे मंदिर है वह बहुत दूर है और यह बहुत पास में है और शिव जी के रिलेटियोली वह कितने दूर और कितने पास है वह भी अपने को इस पेंटिंग में में इंटेन करना पड़ेगा अब आप देखिए मैं अपने आप ही समझ गया हूँ कि मेरा कलर्स जो है वो थोड़े डिम होते जा रहे हैं जैसे से में दूर जा रहा हूँ और एस कंपेर टू जो कलर्स मैंने पहली बिल्डिंग में यूज के वो थोड़े डार्क कलर्स को अच्छे से मैनेज करना अपने आप में बहुत बड़ा काम है इसमें पेंटिंग को जो डिफ देने के लिए हम डिफरेंट टोन्स बनाते हैं एक ही कलर के बहुत सारे टोन् éesसको फैट कर सकते हैं और लाइट कर सकते हैं डॉठ बिल्डद होती होती है मिम कलर रहता है वड़िए के बिजह जो सबी नहीं कोछे पर चाहिए करता रहोंगा जिससे मैं आने वाले समय में और ज्यादा इसमें इंप्रूव कर सको अब फिर से मैं थोड़ा सा काम सीडियों पर कर रहा हूं उसको थोड़ा फाइन ट्यून कर रहा हूं क्योंकि यह बहुत बड़ी पेंटिंग है इसके लिए क्या है कि जहां पर में को टाइ है और थोड़ा सा टिंच अब ब्लू है अल्ट्रमरीन ग्लू जो मैंने रेड और बर नमबर के साथ यूज क्या था एक डार कर टोन बनाने के लिए अब आप देखिए दूर से वह जो चुटी-चुटी बिल्डिंग्स हैं जो स्क्वार्स मैं बना है आपको ऐसा दिख रह होगा कि वह तारे घर जो है बहुत दूर है अब मैं थोड़ा सा नाइफ को यूज करके जहां पर भी हो सकता है लाइनिंग का काम कर रहा हूं जिससे क्लियर कट एक अंदाज आ जाता है कि मुझे कौन सा कलर किस लेवल पर कहां अपलाई करना है अब मैंने थोड़ा लाइन मुझे थोड़ा माइनर और डीटेल काम करना है वह एरिया इसको मैं ले रहा हूं थोड़ी हाइलाइट्स लगा रहा हूं मंदिर के ऊपर और दूसरे छोटे-छोटे मंदिर के ऊपर जिससे वह एक जो लाइट है उसको पर पड़ रही है और इसकी वह एक रिफलेक्शन आ और जो एक वहाँ पर जाकर अनुभूती होती है उस तरह के नुभूती मुझे हो रही है बनारस घाट मैंने पहले भी एक बार प्रेंट किया हूँ है बहुत बड़ी पेंटिंग थी वह चार फिट बाई तीन फिट की यह पेंटिंग मेरी तीन फिट बाई तो फिट की है और इसको पेंट जब भी करता हूँ बनारस का काट मुझे बहुत ही अच्छा लगता है अब मैं और डीटेलिंग कर रहा हूँ इसके लिए मैं वही वह नमबर रेड वाइट ऐसे डिफरेंट कलर्स को यूज करके उसको डीटेलिंग करने कुश्च कर रहा हूँ हूँ पर जो इसका है उसमें थोड़े बादल जैसे दिखाएते रहें जिसके वैसे वह इंटिंग की डेफ थोड़ी चली गई है मैं इनको बाद में एक लेन इसका बनाऊंगा जिससे पेंटिंग और डीप लगेगी मैं जो है अब देकी लाइन्स को बनाने के लिए मैं स्टिक का य भी आर्टेस्ट इसी तरह से पेंट करते हैं यह इनदर बात की मेला रहा है यह बासरी पैंटिंग मैं पंवेस औरो में बाुड़ा सब बना रखा इसमिए इसमें बाद के बनाता हूँ रहा आजए छोह है वींटर सीजन चल रहा है और बाहर बैठके रात के समय पेंटिंग को इतना अच्छी तरह से प्रेक्टिस करता हूं कि मुझे बाकी सब दिखाई नहीं देता आप देखिए छुटे-उटे टेंपल्सें उनको हाइलैट कर रहा हूं आप देख रहे हैं बहुत-बहुत लाइट कलर यूज़ किया है मापर मैंने इसके वैसे वह बहुत दूर देख़े दे रहा है कि और उनको थोड़ा ज़ितना जरूरत है इतना ही देटलींक नहीं करτεंग हुआ जो और समॉइन प्रिकंग यह आपको फुर obamas 75 दूर नहीं देखते हैं उसमें आपको फोटन हां दाजॉब साधा है बट इसको आपको फिर नहीं देख सकते तो वही एफेक्ट लाने के लिए मैं बहुत जाए डीटेलिंग नहीं करूँगा उस एरिया में जिहां पर की मंदिर दूर दिखाई दे रहा है अभी मेजर काम जो बचा होगा है वो शिव जी की प्रतीमा का है मैं यही अभी भी सोच रहा हूं कि मैं कौन सा कलर यूज करूं जिससे वो बहुत ही उठके और एकदम सामने आए जो भी अभी तक काम किया है मैं टेंपल का मंदिर का नदी का सकाय का यह एक सपोर्टिंग काम है उस पैंटिंग के लिए जो मेन हाइलाइट इस पैंटिंग की है या जिस के वो फोकस रहे हो लोगों का वो शंकरवी है जो वो में जै उस तरह से उसको पेंट करना पड़ेगा कि जो भी अभी तक दिया है उसमें वह बेस्ट लगें और अच्छे लगें जिसके जिसके लिए मैं अभी सोच रहा हूं कि मैं कौन सा कलर कौन सी कलर स्कीम यूज़ करूंगा जिससे एकदम से वह इस पेंटिंग के उपर हाइलाइट दिखेंगा बहुत हलका डीटेलिंग द करते हुए दो भट मजा रहा है ने अब यह अगर इस को पंट करना चाहे तो इस तरह कींटिंग आप बना सकते हैं और के लिए मिए अभी बूर्ब कायरा बहुती देक जाला में इन मेक तो और हैं उसलिए sm individual को इन ने attitudes कर रहा हो थेज्रेस कि एक नच्ञ और हेड़ा अ पानी नीचे आएगा अभी ऐसा लग रहा पानी ऊपर ओड़ रहा है वट उसको मैं थोड़ा डार्क टोड़ करूंगा अभी फर्स कूट कर रहा हूं इसके बाद फिर से मैं रिविजिट करूंगा इस एरिया को कि यही एक एरिया है जहां पर मुझे थोड़ा फोकस करना है इसमें पानी रियलिस्टिक लगे और जो शिव जी की प्रतिमा है या शिव जी है वो भी इसी पानी के ऊपर अवतरित हुआ है तो इस अबजेक्ट को या इस लेयर को मुझे बहुत ही अच्छे से पेंट करना है तो उसको करने के लिए मुझे फिर से इसके उपर एक और ए अभी में जो जो कलर्स मैंने ऊपर बिल्डिंग के लिए यूज करें टेंपल के लिए उसकी है उन्हीं कलर्स को मैं रिफ्लेक्शन के लिए ट्राय कर रहा हूं यूज करना आप देख रहे होंगे एक ट्रांस्परेंट सा एक ग्लास टाइप का इफेक्ट आने लगा है इस हम बनाते हैं तो उसके लिए स्ट्रोक के ओपर बड़ा ध्यान देना पड़ता है इसमें आपको होरिजंटल स्ट्रोक सी मारने होते हैं और जिस तरह से फ्लो होता है उस तरह से आपको पानी का के लिए स्ट्रोक यूज करने पड़ते हैं अगर आपने वर्टिकल यूज य आप पेंट करते हैं तो हमेशा ध्यान रखिए कि उसके लिए हुरिजंटल स्ट्रोक्स आपको यूज करने चाहिए अब मैं बड़े ब्रश से करीवां देड़ इंच का ब्रश है फ्लैट ब्रश उससे कर रहा हूं जिससे जितने बड़े ब्रश से जितना एरिया कवर कर सकते है उससे आपका जो है एक एक डेफ्ट आती है और एक बड़ा पेंटिंग होने का मजा आता है या लुक आता है आप जितना छोटा ब्रश यूज करोगे इस तरह की ऑप्जेक्स के लिए पानी या स्काई के लिए तो वो सफाई ही नहीं होती है इसमें मैं तोड़ा वाइट और यूज कर रहा है जिदर से थोड़ा साइसा लाइट इफेक्ट आएगा पर में सकाई को बार बार रिविजिट कर रहा हूं मुझा अभी भी पूरी दर से सकाय में मजा निया है मैं फिर से इसको एक बार पेंट करू जिससे चमकता हुआ था एक फैक्ट आता है बहुत ही हाथ सधा हुआ होना चाहिए जब आप यूज़ करते हैं मैंने कुछ पेंटिंग सिर्फ नाइफ से बनाई हैं जिसमें अभी सिटी स्केप बनाई थे मैंने दो इसमें सिर्फ नाइफ का यूज़ किया और बड़ा ही मज़ा आया नाइफ से पेंटिंग करने का आप लोग भी जरूर कीजिए यूगि नाइफ एक ऐसा वे है इसे जो है बहुत ही मज़ा आता है उसको देखने को लिए टेक्स्चर बनता है और लाइन्स के लिए तो यह बहुत ही अच्छा एक साधन है मैं जब इस तरह की लाइन्स यूज़ करना होता है तो जन्रली नाइफ यूज़ करता हूँ अब जो है मैं में में आपजेक्ट जो है शंकर जी उनकियो पर काम शुरू किया इसके लिए मैंने परपल कलर और अल्ट्रा मरें ब्लू और वाइट यही तीन कलर यूज़ करके मैं पूरे शेड्स बनाऊंगा जहां पर लाइटर टोन है वहां परपल और थोड़ास परपल उसमें डालूगा और जहां बहुत ही लाइट करना है यह इसा अबहार या शाइन लानी है तो महां मैं वाइट को बहुत ज्यादा मिक्स करूंगा जब हम बॉड़ी किसी बॉड़ी को पेंट करते हैं या फेस को पेंट करते तो इस ट्रोक्स के बारे में थोड़ा प्रॉपरली लगाएंगे देखिए अब मैं अल्ट्रामरीन ब्लू और परपल को यूज कर रहा हूं जहां पर डार्कर एरिया है शिव जी के उसको पेंट करने के लिए तो यह खुल मिला के पूरी पेंटिंग में मैं सारी शंकर जी को पेंट करने के लिए मैं परपल अल् प्रतीमा एक यूनीक टाइप की लगेगी और यह जो तीनों कलर हैं इसका जो मिक्स्चर है वो टोटली कॉंट्रास्ट है जो बैग्राउंड और मंदिर का कलर हमने यूज किया जिसे यह जो शंकर जी का पेंटिंग है या शंकर जी है वो एक अलगी उठके दिखाई और उसके ओपर लोगों का एकदम से ध्यान जाएगा और वो ही हमारा सबसे बड़ा प्रयास है कि लोग देखते ही शंकर जी को पहले देखें और फिर बैक्राउंड और मंदिर को देखें ना की पहले मंदिर को और फिर बार में शंकर जी को तो पिंटर को हमेशा यह ध्या करना पड़ता है बड़े ज्द्धान से दीरे धीरे मैं Jami strokes कर रहा हुँ आप भी देख रहा हओंगे कौन सा stroke में vertical कर रहा हूं कौन सा stroke में horizontal कर रहा हूं कौन जो जो मुझे sketch में मैंने थोड़े dark areas बना रखे हैं उसको मैं colors पहले use कर रहा हूं ultramarine blue और थोड़ा purple और फिर मैं lighter tone को लगाऊंगा और फिर उसको मैं blend करूंगा जिससे वो एक दूसरे में merge होंगे जहां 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 colors मिल रहे हैं और फिर मैं उसको white के साथ highlights करूंगा highlight करने पर आपको और painting 3D एक image बनेगी जिससे पूरा का पूरा focus जो है शंकर जी के उपर आ जाएगा मैं personally इस painting को करने में जितना enjoy कर रहा हूं इतना मैं आपको बताने सकता हम एक तो canvas size भी बड़ा है और एक बहुती open kind of feeling आरे इसमें मैं जो करना चाहरा हूं कर रहा हूं मुझे पीछे का जो background है वो करने भी बड़ा मज़ा आया उसके जो color theme थी और अब शंकर जी को भी paint करने में मुझे बहुत मज़ा आ रहा है क्योंकि यह भी first time में इतना blue यूज कर रहा हूं मैंने आज तक अपने life में इस तरह से dark blue यूज नहीं किया है तो मुझे उसमें भी बहुत ही मज़ा रहा है यह painting को करने के लिए मुझे करीबन 3-4 दिन लगे क्योंकि यह oil color के साथ मत बना रहा हूं तो मेरे को दूसरी layer को करने के लिए थोड़ा weight भी करना परता था तो oil के साथ यह है कि उसकी finish और blending बहुत अच्छ होती है मुझे personally oil color के साथ काम करने में बहुत मज़ा आता है तो इसके लिए मैं यह painting oil के साथ करना मैं decide किया क्यों बढ़ा के अनवाज भी था और oil को मैं काफी सारे mediums आते हैं बट मैं जो है lincid oil or drying oil और तोले टर्पेंट ओल आइल मिला कर काम करता हूं टर्पेंट आइल लोग और ट्राइंग ओल से आप जब काम करते हैं तो रिलेटिवली वह जल्दी सूप जाता है बहुत इंपॉर्टेंट रहता है और क्योंकि यह आँखें उन्हें बंद की हुई हैं द्यान मुद्रा में हैं तो यह और भी इंपॉर्टेंट है कि आप उसको केयरफुली करें थोड़ा था भी उसका प्रपोर्शन इलता है तो पूरी की पूरी पेंटिंग आपकी चीनि लगेगी तो यह बहुत इंपॉर्टेंट है कि नाक कान और होंट जो है बड़े ध्यान से पेंट करना पड़ता है और इसको हम और रिफाइन करेंगे फिर से हम उसको रीडू करेंगे पर बेसिक जो है वह पहली बार में तुड़ा सही करने की कोशिश करते हैं इसके लिए मैं पड़े ध्यान से धीरे धीरे उसको पेंट कर रहा हूं अब होट बना रहा हूं उसके लिए देखिए फिर सिफ जो चीज मैंने बोला है वही कर रहा हूं मैं ने भी उनके ठाक पोर्शन से उनको मैं रिट्रा मरीन ग्लू और थोड़ा सा परपल मिक्स कर रहा हूं जो लाइटर टोन से उसमें परपल में वाइट और थोड़ा रिट्रमरेन ब्लू यूज कर रहा हूं आप भी समझ जाएंगे आप इस की जगे कोई और कलर्स भी यूज कर सेते हैं इसमें मैंने तीन कलर टोन से यूज किये हैं इंटेंसिटी यूज किये एक बेरी लाइट ग् एटन अर्ट्रमरीन फ्लू एट फूरी पैंटिंग मैं मैंने ब्लैक कलर का यूज क्या इन घ्यूं कैने मैं और बहुत सारे ऐसे आर्टीस्ति हैं जो हभी भी ब diagnostic है अब ब्लैक लॉन से क्यों कवर्estruct såals हम 2 तीन कलर को मिक्स करके बना стट फे गरें मैं वर नंबर रेड और ब्लू को मिक्स करके बल्यक बनाता हूं उसे भी पेंटिंग बड़ा फ्रेश लगती है अगर आप जु जो मिलते हैं मार्केट में ब्लैक आईबॉरी ब्लैक या फ्लैक य॥ करते हैं तो फेंटिंग थोड़ी मेरे साफ से डल हो जा तो करना तोड़ा डिफिकल्ट रहता है ऐस कंपेर टू जो ब्लैक आप उच से बनाते हैं तो काफी सारी पेंटिंग्स में मैंने पहले मार्केट में ब्लैक मिलता था वो यूज किया बट मुझे मैं काफी सारे बड़े-बड़े आर्टिस लोगों के साथ मिलता रहता हूं तो मिक्स करके बनाई है तो आपकी पेंटिंग फ्रेश और लाइव लगे और दोस्तों मैंने उस तर फीड़ेक को समझा और उसको यूज किया जिसकी वैसे मैं भी देख रहा हूं कि मेरी पेंटिंग में काफी सुधार रहा है पेंटिंग दोस्तों ऐसा नहीं है कि सब को पें प्रेटेस और जो काम करते हैं इस फीड में उनसे इंपुट लेते रहेंगे तो आपका काम जरूर सुधरता है ऐसी कोई भी चीज नहीं है जो आप नहीं कर सकते हैं पर उसके लिए आपको थोड़ा समय देना होगा थोड़ी प्रैक्टिस करनी होगी इससे आप अपना काम और ज्यादा इंप्रूव कर सकते हैं आप लोगों को पता ही होगा कि मैंने कोई भी फार्मल एजुकेशन मेरा नहीं है पेंटिंग से रिलेटेट मैंने 2010 या 2011 में अपने आप पेंटिंग शुरू किया पहले वाटर कलर के साथ शुरू किया फिर मैंने धीर धीर एक्रेलिक आज तक मैं करीबन 170 पेंटिंग बना चुका हूं और मैं अभी भी सीखी रहा हूं मैं अपने आपको बहुत अच्छा आर्टिस नहीं मानता हूं मुझे अभी बहुत कुछ सीखना है तो मैंने काफी सारे जो मेरे फ्रेंड्स हैं फेलो आर्टिस्ट हैं उनसे इंपुट ल कि आपको सब कुछ आता है तो आप कुछ नहीं कर सकते हैं मैं पेंटिंग के लावा जो है आईटी शेत्र में काम करता हूं मैं बहुत बड़ी कंपनी में एक अच्छे पोस्ट पे हूं और मैं करीबन 30 साल से आईटी में हूं और बहुत हैक्टिक जॉब रहता है आईटी क करता हूं तो मुझे बहुत ही रिलेक्स फील होता है जिसा लगता है और आईडियाज भी आते रहते हैं कि क्या पेंट करना चाहिए तो जब भी मैं बहुत प्रेशर सिच्वेशन में होता हूं या आईटी उस साइट में जॉब में मेरे को प्रेशर रहता है तो मैं सा बैग लेके जाता हूं जिसमें छोटे कैनवास एक्रेलिक कलर्स तो प्रशेज होगे रहते हैं तो जब भी मेरे को टाइम बहार भी मिलता है वीकेंड पे लेट नाइट तो मैं थोड़ा-थोड़ा पेंटिंग वहां भी बैठ के करता रहता हूं जिससे मन भी लगा रहत जिसकी वैसे में धाका जाना पूलता था तो मैं वहां पर बैठ के दो पेंटिंग बनाई तीन मैंने मैं लोगों को भी पसंद आता है और मुझे भी अच्छा लगता है अब आप देखिए मैं लाइट टोन्स को डाल रहा हूं किविए डारकर टोन्स का काम उपर वाले पोर्शन में कंप्लीट हो गया है लाइट में भी दो हैं एक बहुत ही वाइट साइड में है और एक थोड़ा सा डार्क साइड में है इस पेंटिंग में काफी कुछ है करने को आप इसमें बहुत ज्यादा माइनिट काम कर सकते हैं इसको और ज्यादा ज्यादा रिफाइन कर सकते हैं और पेंटिंग कभी भी को सोचते हैं कि complete हो गई पर अगर आज उसको कुछ दिन बाद फिर देखेंगे तो आपको लगए यह चूट गया इसको और अच्छे से ऐसे किया जा सकता है जो कि मैंसाथ अक्सर होता है मैं सोचता हूँ कि यह painting complete हो गया पर जब कुछ दिनों बाद या कुछ महिनों बाद उसी painting को देखता हूँ तो मुझे लगता है कि यह भी और कर सकते या यह रह गया या इसकी डीटेलिंग थोड़ी और रह गई है या तो हर painting कितना भी बड़ा artist हो उसमें कुछ न कुछ काम आप जरूर कर सकते हैं कभी भी painting complete नहीं होती यह मेरा विश्वास है आपका भी जो है मत अलग हो सकता है ब अब मैं जो है उनके पैरों का portion कर रहा हूं बहुत ही complex रहता है पैर और हाथ और proportion body का इसके लिए मैंने देखिया आप squares यूज किये थे मैंने इसा नहीं है कि मैं sketch डारेक्ट नहीं कर सकता पर परफेक्ट एक पोज और उसके जो है proportion लाने के लिए मैं इस तरह की जो करता हूं तो बड़ी है जिसमें time लगने हो रहा है मैं squares और grid technique को यूज करता हूं इसमें कोई बुराई नहीं है आपकी printing बनने के बाद perfect लगने चाहिए आप अगर बहुत ही confident है तो आप without grid technique यूज कर सकते हैं आप directly sketch कर सकते हैं पर मुझे इसमें काफी सारा काम था और इचे टेंपल्स भी थे उसका proportion शिव जी का proportion उसका composition यह सारी चीजों को देखते हुए मैंने इसको grid technique के साथ बनाया और मुझे ऐसा लग रहा है कि मैंने यह काम सही किया क्योंकि अगर proportion थोड़ा भी विगड़ जाएगा तो पूरी printing उतनी अच्छे नहीं लगेगी तो यह individual के उपर है अगर आप grid technique नहीं यूज करना चाहते हैं अगर जिसमें वो बहर नमबर को डार्क टोल लेके रफ सकेंग पना लेते हैं कैन्वस के उपर और डारेक्ली पेंट करना चालू कर देते हैं तो उस तरह का अगर आपका confidence है और practice है तो आप डारेक्ली उसके उपर paint भी कर सकते हैं sketch भी आप fresh को यूज कर सकते हैं without doing a sketch with the pencil अब मैं थोड़ी darker tone और add कर रहा हूं अब जो है थोड़ा detailing कर रहा हूं के muscles को निकाल के लाना है काफी muscular और Hercules body है शिव जी की इस painting में तो मैं उसको अब धीरे-धीरे उनकी muscles हैं उनके जो wrinkles हैं जो shapes, shades है, light shades पढ़ रहा हैं उनके उपर different angles से उसको अब मैं कर रहा हूं तो सबसे पहले garden के उपर काम कर रहा हूं इसके लिए आप देख रहे हूंगे की dark tone यूज़ कर रहा हूं फिर light tone यूज़ कर रहा हूं जिससे उनकी जो muscle है गरदन के उपर जो wrinkles होते हैं गरदन के उपर typically वो दिखाई देंगे clearly इस detailing आप जब करते हैं तो brush का size आप देखिए छोटा पतला हो जाता है अब जितना पतला brush यूज़ करेंगे उतना ही detailing और अच्छा होता है यह मेरा मानना है आप इसमें थोड़ा white यूज़ कर रहा हूं जाप हाइलाइट्स हैं उनको डाल रहा हूं कर देखिए उपर चंकर जी का गला वैसे भी बहुत ही नीला रहता है क्योंकि यह सब माना गया है कि उन्होंने जो समुद्र मंथन हुआ था उसमें विश और अम्रूत इस तरह के दो घड़े निकले थे उसमें से जो विश का पान है वो चंकर जी ने किया था और विश पिया तो उनके गले से वो तरके उनकी बॉड़ी में गया तो गले का एरिया है वो बहुत ही बलू है और उस गर्मी को मिटाने के लिए उनके गले के उपर हमेशा एक सांप जो हता है वो रहता है जिससे उस थंड़क मिलती रहती ऐसा मैंने सुना है अगर आपने कुछ और सुनाएं तो प्लीस शेयर कीजिए रगर जी अपने आप में महाशक्ती हैं और वो तीन देवतावं से जिनों निर्मान नियंतन और डिस्ट्रॉय तो यह विनाशक के रूप में भी माने जाते हैं जब रित्वी पे बहुत पाप घड़ जाता है तो यह आके अपना इक याट आडव दिखाते हैं और डिस्ट्रॉय बहुत भी में दिन आ ह्ठाण का आप में वहाव है अर इक शांतीका भाव लाने की चीजे नश्ट वह जाती है, और उनका जो तांडव है वो बहुत ही प्रसित्व है, उनको नटराज भी कहा जाता है, वो बहुत अच्छा नृत जाता है, जो भरतनाट्यम शेली है, नृत की, वो कियूधी से ही पाइड है, और उनके जो पोजेस हैं नटराज के, वो भी पोश्चर है, तो काफी फेमस है, उनके सिर में गंगा न दिया, जब गंगा को स्वर्ग से नीचे लाया गया, तो जब डाइरेक्ट रित्वी पे गिरती, तो प्रलय आ सकता था, तो शीव जी ने गंगा को अपनी चोटी में धारंड किया, और वहां से गंगा पूरे भार पाइजत वर्ष में बहती है, देरे-देरे करके, इसके लिए गंगा उनके सिर में हमेशा से लिए, उनके माथे पे या सिर पे चंद्रमा भी रहता है, वो भी उनका एक पहचान या चिन है, या शीव जी का सिर पे चंद्रमा, गले में सांप, हाथ में डमरू और तरशूल और साथ में नंदी, ये कुछ ऐसे प्रतीक हैं, जिसकी वैसे हम खहचान जाते हैं कि शीव जी उनको बोले नाद भी कहा जाता है, क्योंकि जो शिश यो भक्त उनकी तपस्या करता है, और उनको मना लेता है, तपस्या से जागरित कर लेता है, वो जो चाहिए वो भरदान इसके लिए उनको बोले बाबा भी कहा जाता है, इनका वास कैलाश के परवत है, वहाँ पर बोला गया है, ये तो फुत्र है, एक गनेश जी और एक कार्थी के अनुए, तो मैंने दोस्तो शंकर जी की ये पेंटिंग बना रहा हूं, मैंने इसके पहले मा काली की भी पेंट मैं आगे भी बनाता रहोंगा, मुझे बहुत अच्छा लगता है, कुछ जो हमारे भगवान है, मुझे बहुत ही इंस्पायर करते हैं, महाखाली में से एक है, चंकर जी, गंपती जी, हनुमान जी, श्री राम, कृष्ण, सभी मुझे बहुत ही इंस्पायर करते हैं, और अभी आप देखिए, चेहरे का पॉर्शन मैंने लगभग कम्प्लीट कर लिया, एक बार फिर से मैं रिविजिट करूँगा, पर अब मैं जो है, मिडिल बॉडी जो पीच का शरीर है, उसके ओपर फोकस कर रहा हूँ, जैसा कि मैंने पहले बताया कि मैं उनकी जो मसल्स हैं उनको पेइंट करूँगा, उसके लिए मैं डार्क लाइट और लाइटर टोन्स को यूज़ करके उनकी जो नसें हैं, मसल्स कटस हैं उनको पेइंट कर रहा हूँ, काफी ही हरकुलस टाइप की कौाडी है, गशरीर है, तो इसको जस्टिप्स करने के लिए मैं कर रहा हूँ हो जैसा कि मैंने शुरू में बताया रहा है ये पेंटिंग शंकर जी को जो मैं पेंट कर रहा हूं तो सिर्फ तीन कलर यूज कर रहा हूं पर्पल कलर अल्ट्रा मरीन ब्लू कलर एंड वाइट कलर इसके लाब मैं कोई कलर यूज नहीं कर दोस्तों जब हम आर्ट सीखते हैं जिसको काफी प्रैक्टिस किया जाती है और उनको काफी प्रैक्टिस किये कराई जाती है तो जब भी हम फिगरेटिव पेंटिंग बनाते हैं आप इसी फिगर को पेंट करना होता है इवन जानवर को भी किसी भी अनिमल को पेंट करने को बड़ा ही धार रखना परता है कि प्रपोर्शन काई अगर आप मेल और फीमेल बॉडी में देखेंगे तो जो प्रपोर्शन है वो काफी डिफ्रेंट रहते हैं जो पोजिशन पोजिशन हैं उनके वो काफी डिफरेंट रहते हैं दो दोनों ही मनुष्य जाती है पर फीमेल और मेल इनकी बॉडी में भी काफी अंतर रहता है और यही डीटेलिक आपको स्केच बनाते समय ध्यान करते हैं क्योंकि आप जब स्केच अच्छा बनाएंगे किसी भी बॉड करते हैं या हाथ बॉड़ी के सबसे बनाए चोटा बनाए पंजे चोटे बने हैं उससे पूरा का पूरा जो फिगर है वो बिगड़ जाता है और फिर आप प्रींटिंग करते समय उसको नहीं सुदार सकते हैं तो जब आप स्केच बनाते हैं तो आपको इन सब चीनों का ध हम रच मेन करता है। उसका बैलनस कैसा है। उसका प्रोपोशन कैसा है। उनके हमीं के साइज क्या है।। की आखो पर साइज गया है 군 अफी नाइख और लिबस सही पर्पोर्शन में है की नहीं है उनके जो धड है उसका साइज कैसा है लैक्स कैसे है आडे दिर्चे तो नहीं है अलब आपको थोड़ा सा उसके पर काम करना चाहिए जब भी मेरे को मौका मिन सै मैं sketch करता रहता हूँ जो मेरे surrounding में लोग हैं उनको देखकर कहीं बैठा हूँ तो वहाँ पर भी sketch मैं बनाता रहता हूँ एक चोटी सी डाइरी है मेरी और मेरी pencil रहती है हमेशा मेरे साथ तो जहां भी मेरा को मुखा मिलता है अब दोस्तों मैं बैट के sketch करता हूँ क्योंकि जतना आप sketch के पर ध्यान दोगे practice करोगे उतना ही आपका painting दू होगा क्योंकि जब sketch आपका clear और अच्छा रहेगा तब आपकी painting भी उतनी ही इस उदर दे कलर आप थोड़ा बहुत इदर उदर भी करेंगे बड़ा sketch अच्छा रहेगा तो painting फिर भी बहुत अच्छी आप अगर color बहुत अच्छा भी कर लेते हैं या करते हैं और आपका sketch उतना अच्छा नहीं है तो फिर वो पूरी painting कर लेकार लेगा तो मैं भी reference photo जो यूज़ कर रहा हूं उसको देखें धीरे-धीरे muscles हैं या cuts हैं उनको paint करने को श्क्रता हैं अभी मैं dark tone से करूंगा और फिर बाद में थोड़ा light mix करके इसको blend करूंगा इससे वो एक दम से sharp नहीं लगेंगा और वो एक proper body shape में दिखाई देखेंगा अभी हालमी में मैंने एक art festival में भाग लिया था पूने art festival ये पहली बार हुआ था पूने में इसके पर मैंने एक video भी डाला है अपने channel पर जिस मैंने बहुत लोगों का काम देखा वहाँ पर इतना अच्छा काम था बहुत लोग आये विजिट भी किया बहुत भीड थी 26 नवंबर दिसमबर से 29 तक ये पंडित फार्म करवी रोट पूने में था बहुत बड़े अरिया में वहाँ पर काफी live demos भी हुए काफी renowned artists Mr. Kamath वासुदेव Kamath इन्होंने भी live portrait किया विचर विस्वाल सर में भी एक प्रेंटिक भाए कुछ इवेंट्स भी थे musical, fashion show and on पर जो काम था हमाँ जो पेंटिंग था है ती या स्क्वाट्र से अमेजिंग वर्ड तो वहाँ से भी मैंने बहुत सारे ideas लिये हैं मेरे काम को क इस तरह की events होते हैं उसमें आप काफी कुछ सीखते हैं as a artist और as a art lover also बहुत सारे चीज़ों से देख सकते हैं जो नहानायात काम हैं different लोगों का अलग अलग जगों से जो काम करते हैं बहुत ही अलग ही माहूल था और चार दिन कैसे गए मेरे को समझ मेनी आया मेरी भी stall थी stall number 81 काफी लोगों ने अप्रिशेट किया मजा आया आगे भी करता रहूंगा पिछले साल मैंने खरीवन घस से जादा आर्ट एक्जिबिशन में पार्ट इस्पेट किया अभी तक मैंने कोई अपर मैंने गुरूप और इस तरह से आर्ट एक्जिबिशन में आट लिया आए 16 जनवरी से मतलग कल से मेरी एक आर्ट एक्जिबिशन गोवा में है जहां पर मैंने चार पैंटिंग्स अपने डिस्प्लेए पे लगाई हुई है मैं अनपॉचनिट के नहीं पाया बट मैं मैं लगता है कि यहां लोग जरूरी मेरी पैंटिंग को देखकर आनम लेंगे मेरा अपकमिंग आर्ट एक्जिबिशन जो है सोला फरवरी को है वह बाल गंदर पूने में आपर बहुत सारे आर्टिस्ट पाठ लिए आप जो है नीचे की साइट के हाथ का मसल्स ट्रॉकर रोग कि अभी बनाने में अभी भी उतना कॉंफिडेंस नहीं है अभी भी उतना कॉंफिडेंस नहीं है अब पेट का नीचे का हिस्सा है उसको डारकर टोन के साथ कावर कर रहा हूं इससे वह एक शेड़ो आएगा हाथ के कारण अब उनका जो है प्रिसलेट बना रहा हूं ती तीन कलर के साथ वाइट लाइट पर्पल एंड अल्ट्रामरीन प्लू अब जो भी है हाईलाइट्स वाइट के साथ कर रहा हूं एक शाइन का भी इफेक्ट हा रहा है अब देखरें ऐसे को कट्स को भारने के लिए यहां डारकर टोन तोन इसकर रहा हूं और जहां पर उसको आपर की तरफ तकाने के लिए वाइट यूज़ करता हूं इससे वह अठा हूँदिक ता है उनका फेस आप देखिए तो कितना नहीं शान्त और सयम से भरावा फेस दिखता है। मैं बहुत ही खुश हूँ अपने काम पर यहांपर लोग जनरली फेस को देखते हैं। भगवान का फेस उनको एक शान्ती मिलनी चाहिए। एक राजा रभी वर्मा का नाम आपने जरू सुना होगा। उनके पर एक बूवी भी बनी है। वो एक ऐसा आर्टिस्त है। जिन्होंने वो इंडिया के पहले इसे आर्टिस्त जिन्होंने काफी फिगरेटिव पेंटिंग्स पर काम किया। और जनरली वो भगवान से रिलेटेटेट हुआ करके थी। जैसे कि कृष्ण है और शिव जी अधिया है। और उने सरस्वती जी, लक्षमी जी ये सबकी पेंटिंग्स बनाए। और ये पेंटिंग्स जो पहले के जमाने में अवेलेबल हुआ करती थी। वो राजा और राज कर्मियों के लिए अवेलेबल होती थी देखने के लिए। पर उन्होंने जब ये पेंटि जन्दी। उसके बाद ये पेंटिंग्स जो उन्होंने बनाई थी सारे भगवान की राम, शकृष्ण, लक्षमी, सरस्वती। उन सबको जो आम जनता थी उनको देखने के लिए रखा गया। तो कई ऐसे लोग थे जिन्होंने भगवान को पूछते थे और भगवान को दि पूटे जो आज भी नहीं के मज़ा आपको लक्षमी जी की फोटो या जो आज भी आपको दिख सकती है। या सरस्वती कैसे दिख लगती है। राम कैसे हो सकती है। जो उन्होंने अपनी पेंटिंग्स में पेंट किया था और आम जनता ने जब वो देखा तो उनको काल सरसुदीजी की फोटो गूगल पर सच करेंगे तो आपको 100% chance हैं हो राजा रावी बर्मा की पेंटिंग्स की फोटो रहती है। बहुत ही बड़े-बड़े कलाकार हुए है इस दुनिया में इंडिया में भी मैं रभी वर्माजी की पेंटिंग्स को बहुत ही सराता हूं मतलब मुझे बहुत अच्छी लगते हैं उनकी जो सारी पेंटिंग्स हैं वो अभीलेबल हैं देखने के लिए नेट के उपर आप ज सब्सक्राइबर्स हैं मैं यह रिक्वेस्ट करूँगा कि अगर आपको पसंद आता है यूट्यूब चैनल तो आप प्लीज सब्सक्राइब कीजिए अगर आपने नहीं किया है तो और भी अपने फ्रेंड्स और फैमली को बताईए इस चैनल के बारे में क्योंकि इस चैनल हूँ आपको मैं इस चैनल में दिखाता हूँ तो मेरा प्रयास यही है कि ज्यादा से ज्यादा लोग पेंटिंग सीखें इसके लिए जरूरी नहीं कि आप बहुत हाई लेवल पर कहीं सीखें या कॉलेज में जाएं आपने आपसे भी ट्राय कर सकते हैं सीख सकते हैं और सम जो कि मैं भी करता हूँ और मुझे भी सीखने के लिए चाहिए हं चाहिआ हूँ इस सीक到 में नेट पे जाकर इसको डेखताँ और सीखताँ कुछ मेरे फ्रेंट्स भी हैं कुछ आर्टेस्स अग्यार मैं भी इससे बात करता रहता हूँ और उंक यशे इन्पूतवेरानाग तो आप अगे नहीं वड़ सकते हैं तो हम लोग को अपने जॉब में आईटी के जॉब में भी यही सिखाएगा कि टेकनलोजी हर दो साल में चेंज हो जाती है और अप नहीं टेकनलोजी को नहीं सीखते हो तो आप फिर मार्केट के लिए रिलेवन नहीं रहते हो तो यह बहुत important है कि आप अपने आपको हमेशा improve करते रहें, आप सीखते रहें, जहाँ आपने सीखना बंद किया और वहाँ आपका पतन चालो हुआ, सीखने के साथ आप practice भी जो आपने पुराना सीखा है, उसको भी आप practice करते रहें, जिससे आप अपने basics को कभी नहीं भू करते हैं, और उसके उपर आप improve करते हैं, अब मैं उनकी रूदराक्ष की जो माला है, बना रहा हूँ, उसलिए फिर से ultramarine blue ही उसकर रहा हूँ, अब फिर से मैं highlight कर रहा हूँ, उनकी जो बंके हैं, भुजा पे जो लगाय हूँ है, वो भी रूदराक्ष के होते हैं, उनक अब जो गेट अप है, वो और निखर के आ रहा हूँ, थोड़ हाइलाइट्स कर रहा हूँ, जहां पर ज़रूरत है, अब जो है, पानी में उनका डार्क एक शेडो है, उबर आ रहा हूँ, अभी शिव जीय से उड़ते हूए दिखाए दर है, जो मैं शेडो बनाऊंगा, तो पानी के बीच में ऐसे बैठे हुए नजर आएंगे, तो यह बहुत इंपोर्टेंट है, कि आप शेडो ध्यान से बनाईए, अब आप देखिए, वो शेडो बनते ही, वो ऐसा दग रहा है कि वो नतीव के सरफेस पे बैठे हूए, अब मैं जो है, मन्दिर के शेडो को और डाकर रहा हूँ, जिससे यह काफी रियलिस्टिक एक लुक आएगा, जब जनरली जब लाइट पीछे की तरफ से आ रही होती है, तो इस तरह का डाक शेड बनता है, और वही मैं पेंट करने की कोशिश कर रहा हूँ, आप यह देख रहे हैं, यह मेरा तीसरा या चोथा कोट चल रहा है पानी का, अभी मैं स्काय को भी फिर से पेंट करूँगा, इसमें मैं थोड़ा सा रॉस यहना भी लगाऊँगा, जिससे और एक फ्रेश लुक आएगा, ओम नमस्षिवार, यह मन्त का जापब करते रहे हैं, अपने जीवन में एक शान्ती का अनुवर यलो आर्कर को यूज कर रहा हूँ, इसके लिए मैं देड़ इंच का प्रेश और फॉरिजिटल लाइन्स मैं पेंट कर रहा हूँ, जिससे डेफ्थ और आजाएगी, जैसा है कि मैंने बुला जो स्काय मैं पेंट के दे वाइट कलर के और को मैं डिसपीर कर रहा हूँ, जो करने के बाद मंदिर काफी पास आ रहे थे, अभी जब मैं स्काय को पेंट किया, तो उसके बाद जो है, एक टेफ्ट मिल रहा है, जब आप इस तरह से पेंटिंग के बाद फिर से रीपेंट करते हैं, तो आपको बड़ा ध्यान दे के पेंट करना बोलता है, क्योंकि बाकी जो आपजेक्ट्स हैं, वो ना उसमें बिकर जाए, तो जब आप दूसरा पेंट कर रहे होते हैं, गलती से अगर यह से प्षिव जी के उपर एक स्ट्रोक मेरा गलती से चला जाएगा, तो वो ब्लू कलर जो है, वो भी सूखा नहीं है, वो इसके उपर मिक्स हो जाएगा, तो यह बहुत ही एक सोच समझ के और धीरे-धीरे काम करना पड़ता है, अगर आपने गलत स्ट्रोक करा लगा दिया, तो जो है, पेंटिंग पुरी बिखड सकती है, फिर उसको रिकवर करने के लिए आपको बहुत मैनत करने पड़ेगा, अब मैं जो है, उसका होरीजन ला दूर ऐसा फिल ओवर की लाइट आ रही है, तो टैफ्ट आएगा जिसमें, उपर डार्क पीछ में लाइट और लाइट इस तरह से इसका है जब पेंट कर कलर विरिएशन तो एक पेंटिंग में बहुत डीप होने का पीलिंग आता है, और आप देख सकते हैं कि इसकी डेफ जैसा कि अभी मेरे को पेंटिंग करते हैं थोड़ा भचाना पड़ रहा है, शीव जी का ब्लू कलर नहीं मिक्स हो जाए, इसके लिए ज़रूरत है हुआ मैं छोटा प्रेश भी यूज़ करता हूं, और क्लीन और माइन्यूट काम करता है, बड़े प्रेश से उपना पॉस प्लेंट करने के लिए मैं पड़े प्रेश को इस तरह से लगबख यह पिंटिंग कंप्लीट हो गई है, अगर आपको पसंद आयोगी तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए इस वीडियो को अपने प्रेंट्स को जो सीखना जाते हो पिंटिंग, थैंक यू वेरी मुच पर य नहीं किया है मेरा चनल दो प्लीज सब्सक्राइब भीजिए, थैंक यू वेरी मुच तो दोस्तो आपने देखा कि इस पेंटिंग को मैंने किस तरह से कंप्लीट किया, इसमें मैंने तीन लेयर में काम किया, पहले मैंने स्काइब किया, फिर जो है टेंपल्स को बनाया, फि किया उसके बाद, आप बने रहे हैं, इस चैनल पर देखते रहे हैं, मैं एक के बाद एक वीडियो पोस्त करता रहता हूँ, अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए और इंज्योई कीजिए पेंटिंग मेरे साथ, थैंक य कर दो झाल झाल